हेलो फ्रेंड्स, shivi ki rasoi में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं khoya paneer की रेसिपी। तो इसे कैसे बनाते हैं, चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। साथ ही में उसमें हम ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज रफली कट करके डाल दिया, एक अदरक, एक टुकड़ा अदरक का, साथ में थोड़े से लहसुन की कली और दो टमाटर और दो हरी मिर्च और थोड़े से काजू, चार से पाँच हमने काजू लिए हैं जो ग्रेवी को हमारी थिक करती है। तो अब हम इसे उबाल आने के लिए रख देंगे जिससे टमाटर प्याज हल्के से सॉफ्ट हो जाए। आप देखेंगे कि जो हमारे प्याज अदरक लहसुन है वो थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे, साथ में इसे हम पीस लेंगे। तो अभी अब पैन ले लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा oil, साथ में एक चम्मच के करीब Jeera और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे इसका जो ग्रेवी है जो देखने में रेड हो जाएगी। तो अभी इसमें हम ऐड कर देंगे प्याज, अदरक, लहसुन, इन सबको हम पीस के रख लिए थे, उससे हम ऐड कर देंगे और इसे हम चला लेंगे मीडियम आंच पे। और साथ ही में इसे चलाने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर और काजू, हरी मिर्च का पेस्ट। तो इन सबको मिला के चला लेंगे, मीडियम आंच पे ही रखेंगे क्योंकि अभी हमने इसमें पानी नहीं डाला है। तो अभी इसमें हम चला लिए। अब हम ऐड करेंगे कस, जो मसाले हैं, तो रेगुलरली जो हम यूज़ करते हैं मसाले वही वाले हैं। तो इसमें सब थोड़ा सा हमने कश्मीरी लाल मिर्च ज़्यादा डाला हुआ है, बाकी सब हमने आधा आधा चम्मच के करीब डाल दिया है। और साथ में हमने तीखी लाल मिर्च भी डाली, वो थोड़ी सी आधी चम्मच से थोड़ा डाला कम। और टेस्ट के अनुसार नमक, नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो उसे हम डाल के चला लेंगे और गैस पे थोड़ा ही स्लो ही रखेंगे और इसे ढक कर के पका लेंगे जब तक तो इसमें से तेल ना निकलने लगे मसालों से। तो आप देखेंगे जो मसाले से पक गए हैं और इसमें से तेल भी हल्का सा निकलने लगा है। अब इस जगह पे हम इसमें ऐड कर देंगे खोया, क्योंकि हम खोए की सब्ज़ी बना रहे हैं तो इसलिए हम ऐड कर देंगे खोया। तो खोया बहुत सॉफ्ट था, आराम से आप इसे हाथों से मैश करके डाल सकते हैं। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो अभी देख सकते हैं अब हमने इसमें मिक्स कर दिया है और खोया डालने से मसाला थोड़ा सा थिक हो जाता है। तो इसे अच्छे से चला लेंगे जिससे इसमें कोई भी गुलटियाँ ना बचे। और साथ ही में इसमें हम ऐड कर देंगे काजू और किशमिश। काजू और किशमिश आप स्किप भी कर सकते हैं। तो अभी हमने इसमें डाल दिया खोया और जो हमारा मसाला है अच्छे से मिक्स हो गया है। और आप देख सकते हैं सब्ज़ी कितनी ग्रेवी यानी मसाला कितना ठीक है। तो अभी हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी, और पानी डालने के बाद भी जो हमारी ग्रेवी है काफ़ी थिक है। आप ग्रेवी अपने अनुसार पतली गाढ़ी किसी भी तरीके से कर सकते हैं जैसे आपको पसंद हो। तो अभी यहाँ पे ज़्यादा ग्रेवी मुझे थिक लग रही थी इसलिए हमने पानी डाल के इसमें से पाँच मिनट के लिए एक अच्छा उबाल आने के लिए रख दिया है, क्योंकि ग्रेवी कम ज़्यादा भी आप अपने अनुसार कर सकते हैं। हमें थोड़ा सा पतली अच्छी लगती है इसलिए हमने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर दिया। साथ में अब हम इसमें ऐड कर देंगे पनीर के पीसेस। पनीर के पीसेस थोड़ा सा पनीर सॉफ्ट है इसलिए हम ज़्यादा नहीं इसे पकाएंगे, ग्रेवी को ही ज़्यादा पका लिए। तो अभी हम इसमें ऐड करते चला लेंगे सब्जी को।
और साथ में इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी और साथ में थोड़ा सा हरा कटा हुआ धनिया। अब इसे डाल के थोड़ा दो मिनट के लिए ढक करके पका लेंगे और गैस को बंद कर देंगे। तो अब इससे क्या होता है, कसूरी मेथी का जो फ्लेवर है वो सब्जी में अच्छे से लग जाए। तो अभी हमने इसमें डाल दिया है। अब हम इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही खुला पका लेंगे। आप ढक करके भी एक मिनट के लिए पका सकते हैं। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, share करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए हमारी जो khoya paneer की सब्ज़ी है बनकर रेडी हो चुकी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी धनिया कटी हुई और इसे मिक्स कर लेंगे और इसे हम सर्व करेंगे। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें।